हाग हर किसी को उसके पैसों का हक है हर किसी उसके पैसे उपयोग करने का हक है कोई रोकता नहीं है idas लेकिन जरूरी नहीं हर बार नोड़ हाथ में हो तब उपयोग हो आज विखस्ताएं बहुत उपलब्द है आप अपने मोबाइल फोन से भी आपने सारे रुपिय जहां खर्च करने वो कर सकते हो आपके पाई-पाई पर आपका हक है कि मैं इस माध्यम से जब समिधान की चर्चा हो रहे हैं समिधान इन ववस्ताओं का विरक्षक है मैं देश स्वासियों से और खास करके समाज का नेत्रूत्व करने वारे हर वर्ष से मैं मीडिया से आगरह करता हूँ जिस देश का 5-65% नौजवान हो 35 से कम उमर के नौजवान हो जिस देश में 100 करोड से ज्यादा मोबाइल फोन हो जिस देश में अब टेकनोलोजी मोबाइल फोन से भी कारोबार करने के लिए सुविदा उपलब तो हो सभी बैंक की अपनी एप हो तो हम क्यों न लोगों को प्रेरित करें लोगों को प्रसिशित करें और यह कोई कठीन काम नहीं है जब आज हम वोटसअप कहा सिखने गए परने कहले थे किसे एंगिन्ग कॉलज में जा कर अपने मोबाइल से देश का उजवल भविश्च के लिए हमने ट्रांसपरंसी लाने की आवशक्ता है डिजिटल करन्सी के और जाने की आवशक्ता है और हिंदुस्तान की पान सो शहर पान सो शहर इस एक हफ्ते में अगर चाहे तो इस काम को कर सकते हैं आपको हरानी होगी आठ नमंबर के इस निर्णे का सबसे बढ़ा परणाम का फायदा किस ने उठाया मैंने कल हिजाम लिया कुछ नगरपाली का मानगरपाली का हो का बहुत कम इनीगी नगरपा पाली का मानगरपाली का कोई 40-50 का मुझे बताया गया कि पहले कि तीन साड़े तीन हजार करोड़ टैक्स आता था आठ नमंबर के बाद 13,000 करोड़ उनके खजाने में जमा हो गया एक पैसा किसके काम आएगा उस गाहों के गरीब बस्ती में कहीं रास्ते बनेंगे कहीं ब एक समाज जीवन में क्रांति की दिशा में काम बढ़ रहा है और इसलिए राजनिती के उपर भी समाज वितके बहुत काम करने होते हैं संभिदान हमें वो प्रेणा देता है संभिदान हमें हमारी विरासतों का समालने की जिम्यवारी देता है लिखा हुआ है उसमें हमारी महान विरासत की समालना ये संभिदानी का हमारी जिम्यवारी है आईए हम सब मिलकर के बाबा साब आमबेड करने जो महान कायर किया है उसके शब्दों को और भावों को पीड़ी दर पीड़ी समयनुकुल संदर्ब में हम उसको जी के सिखे जीना सिखे जी करके दिखाएं और देश को हर पल नई ताकत नई उर्जा देते रहे